अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ict की judas swing, मतलब पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे 90 दिन के अंदर आ, अपनी जॉब को क्विट कर सकते हैं अगर आप ict के उस स्ट्रक्चर को, उस स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे। तो उसी ict बंदे की smc की जो है एक और स्ट्रेटजी है जिसका नाम है judas swing, उसका नाम है ICT judas swing। आप उसको इंटरनेट पे जाके भी देख सकते हैं कि उसने किस तरह बयान किया। तो मैं उसने काफ़ी लंबी लंबी वीडियो बनाई हुई है, तो मैंने देखी हुई है, तो मैं नहीं चाहता कि आप देखो और आप इतना टाइम वेस्ट करो। तो सिंपल करके मैं आपको उर्दू की ज़ुबान में ही समझा देता हूँ, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं, आपने एंड तक देखना, कोई पॉइंट मिस नहीं करना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। वही सेम चीज़ है कि आपने सबसे पहले एशियन सेशन जो है वो ऑन कर लेना। मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था ict की पिछली वीडियो में कि वो कैसे आपने ऑन करना है और कैसे आपने अप्लाई करना है। करने के बाद आपका जो रूल्स है वो आप नोट करते जाएं कि वो क्या है। नंबर वन रूल है टाइमिंग, ठीक है। तो टाइमिंग है न्यूयॉर्क के रात के एक बजे, ठीक है, यानी रात के जो बारह बजे हैं वो लगा रहे हैं, ओके, ट्वेल्व ए एम, फिर सुबह के eight thirty to eleven, okay. First rule ये हो गया। सेकंड, मार्कअप करने के बाद आपने ट्वेल्व से ट्वेल्व ए एम से आपका एट ट्वेंटी फाइव तक जब आपकी मार्केट आ जाएगी तो आपने उस टाइम पीरियड का जो साढ़े बारह बारह से लेके आठ पच्चीस तक, यानी रात के बारह, न्यूयॉर्क के रात के बारह से लेके दिन के आठ पच्चीस तक जो हाई एंड लो है उसको मार्क कर लेना, मार्क, ठीक है। फिर किसी एक साइड की लिक्विडिटी हो जाएगी ग्रैब, मतलब जो आपने मार्क किया है हाई एंड लो उसमें से एक साइड चली जानी चाहिए। उसके बाद वो आपका मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट छोटे टाइम फ्रेम पे विद डिस्प्लेसमेंट। अगर आपको डिस्प्लेसमेंट, मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट ये वगैरह चीज़ों का नहीं पता तो आप कमेंट करें, मैं इस पर एक डेडिकेट अलहदा से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। फेयर वैल्यू गैप पे मस्ट होना चाहिए, वहाँ पे आप लेंगे एंट्री या limit order, okay, and SL जो आप F V G fair value gap की जो फर्स्ट लेग होगी उसमें, ठीक है। तो ये हमारा सिंपल रूल है, हम इसको फॉलो करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट रूल है हमारा यूटीसी माइनस फोर पे जाएं, टाइम जोन आपने न्यूयॉर्क सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पे ये वाला, ठीक है। ट्वेल्व ए एम रात के जो तेईस होता है उसके बाद फिर आ, आप यहाँ पे तेईस रख लें, ठीक है। पर क्या तेईस होता है I don't know, ग्यारह बजते के बारह बजते हैं या एक बजता है, I don't know, so kindly बस वो देख लें आप। ट्वेंटी थ्री जो होता है वो, फिर एट थर्टी दिन में A M and eleven A M, ठीक है। हमारा मार्कआउट हो गया, ये हमारा आ, वो चल रहा है, ठीक है। तो हम इसको बंद कर देते हैं और देखते हैं कि मार्केट हमारे एट ट्वेंटी फाइव तक आ जाए ऑलमोस्ट। एट ट्वेंटी फाइव पे आ गई। अब हमारा काम क्या है, एट थर्टी से पहले जो हाई एंड लो है उसको मार्कआउट करना है। तो ये एट थर्टी था, सही है। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का हाई ये है, ये हमने मार्क कर लिया, ठीक है। और फिर नीचे उस दिन का लो यहाँ तक था, ऐसी बात है। ये मार्कआउट करने के बाद हमें चाहिए किसी बाई साइड या सेल साइड की लिक्विडिटी ग्रैब हो जाए। ये ऊपर बाई साइड है, नीचे सेल साइड है, यानी एक तरफ मार्केट ले जाए इस दिन का जो हाई एंड लो जो यहाँ पे स्टॉप लॉसेस पड़े, मार्केट वो एक साइड की ले ले। तो जैसे मार्केट वो ले लेगी, हम जो है अपने छोटे टाइम फ्रेम पे शिफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमारी मार्केट ने कार्रवाई कर दी है। हम चले जाएंगे वन मिनट पे, और वन मिनट पे मैं चाहता हूँ कि आपको साथ में वो भी बताऊँ। इसको बोलते हैं ICT judas swing. कौन सा स्विंग पता नहीं, judas swing, बस उसका ना, उसने नाम दिया हुआ है। सो we follow, वो फ्री मेंटोर देता है, आप उसकी जो है देख सकते हैं। And he is a very good teacher, free में सिखाता है मेरी तरह, मैं भी पैसे नहीं लेता, वो भी नहीं लेता। ओके, तो यहाँ पे हमने फॉलो करनी है हमारे रूल्स। अच्छा, किसी दिन आपको ट्रेड नहीं मिलेगी ना तो घबराना नहीं है, ये मार्केट आपको पेशेंस के पैसे देती है, ठीक है। आपकी एंट्री के पैसे नहीं आपको मिलते, आपके रूल्स के पैसे मिलते हैं आपको। ये लेके घूमना पड़ रहा है यार, ठीक है। अब हो गई है लिक्विडिटी ग्रैब। अब हमें चाहिए मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट। तो मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट कहाँ पे होगा? इस जगह पे। क्यों ये कैंडल मैंने सेलेक्ट की, ये जो उल्टा हैमर दिख रहा है, क्योंकि इसने पिछली कैंडल के ऊपर हाई को स्वीप कर दिया, जो कि ये पिछली कैंडल है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये होगी, तो देखते हैं क्या होता है। अब हमारा ये लो बन गया है न्यू, आ वेरी गुड, सॉरी मैं थोड़ा सा पीछे कर दूं ताकि आपको समझाने में मज़ा आए।
Bear with me please, sorry. अच्छा, ये था विद डिस्प्लेसमेंट नज़र आ गई आपको, ठीक है, लिक्विडिटी ग्रैब हो गया, ये मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट यानी चेंज ऑफ करेक्टर हो गया, ठीक है। मार्केट जो थी वो lower low lower highs lower low lower highs बना रही थी, फिर मार्केट ने अचानक से ब्रेक कर दिया विद डिस्प्लेसमेंट यानी मोमेंटम कैंडल। फिर हमें चाहिए फेयर वैल्यू गैप, तो fair value gap third candle में, तो यहाँ पे हमारे पास फेयर वैल्यू गैप भी आ गया। तो यह था हमारा फेयर वैल्यू गैप यहाँ से इधर तक, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, या तो एंट्री ले लेंगे या हम यहाँ पे अपना लिमिट ऑर्डर सेट कर देंगे। तो यहाँ तक स्टॉप लॉस रखेंगे या आप बेयर कर सकते हो तो five handle five pip six pip आपके लॉट के हिसाब से रख देंगे, ठीक है। और हमारा जो टारगेट है वो रिसेंट लिक्विडिटी जो लेवल है वहाँ तक फर्स्ट टारगेट, उसके बाद आपने ट्रेड रखनी, ठीक है। नहीं तो दस, दस पिप हमारे पास बहुत हैं अगर हम अपने सही तरीके से अगर हम फंडेड trading की तरह काम करते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि हमारा क्या हुआ। फर्स्ट टैप भी हो गया एंड वापस मार्केट आई, वेरी गुड, ओके। तो हमने ये हमारा टारगेट हिट हो गया, ठीक है। हमारी सारी चीज़ें मिल गई, हमारा फेयर वैल्यू गैप मिल गया, एंट्री हो गई, हमने वहाँ पे स्टॉप लॉस रखा और हम आगे की तरफ चले गए, ठीक है। अच्छा, अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ जो आपकी इंफॉर्मेशन के लिए काफ़ी मुफीद होगी आपकी, आप उसको नोट कर लें। जिस दिन मार्केट, अब एक स्ट्रेटजी तो हमेशा नहीं चलती और हर रोज़ मार्केट तो वैसे नहीं चलेगी, सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जाके आपको एक चीज़ बता दूँ ताकि आप नेक्स्ट डे बैठे ना रहें। यहाँ से लेकर हमने यहाँ तक लगाया था और ये हाई एंड लो लगाया था, ठीक है। फिर हमने ये कहा था कि एक साइड का हाई या लो खा लेना चाहिए, मतलब लिक्विडिटी ग्रैब हो जानी चाहिए, ठीक है ना। तो किसी दिन क्या होगा, मार्केट लिक्विडिटी ग्रैब नहीं करेगी, मार्केट क्या है इसी के अंदर इसी के अंदर घूमती रहेगी, या अगर एक तरफ निकल जाएगी तो आपको मार्केट स्ट्रक्चर शिफ्ट नहीं देगी और टाइम आपका गुजर जाएगा, उस दिन आपने ट्रेड नहीं लेनी, ठीक है। आपने पेशेंस करना है, समझ गए बात को। आपके पास ये जितनी भी मैंने चीज़ें बताई हैं, अगर आपके पास ये डिस्प्लेसमेंट नहीं मिल रहा तब भी आपने ट्रेड नहीं लेनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है डिस्प्लेसमेंट का, ठीक है। तो हमेशा याद रखें कि जो रूल्स मैंने यहाँ पे आपको बता दिए हैं वही आपने फॉलो करना है, उसके अलावा और कुछ नहीं करना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो मेक श्योर आप इसे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। और मैं फ्री सिग्नल प्रोवाइड करता हूँ forex के, गोल्ड के अपने टेलीग्राम चैनल पे, तो मेक श्योर आप इसे सब्सक्राइब करें। बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह हाफिज़।